semiconductor चर्चा में इसलिए है कि सरकार ने प्रोत्साहन योजना की घोषणा की है, मतलब मंजूरी दी है इसमें कि अगले छह वर्षों के लिए एक तो सेमीकंडक्टर्स और semiconductor से संबंधित जो मैन्युफैक्चरिंग एनवायरनमेंट होगा उसका डेवलपमेंट करना है, उसके लिए छिहत्तर हजार करोड़ रुपए की घोषणा की है। और इस परियोजना का जो नाम है उसका नाम देख लो आप, programme for development of semiconductors and display manufacturing ecosystem, ये इसका नाम है। ठीक, अभी लग रहा होगा ये स्कीम है, यूएफसी लाना चाहिए, हाँ ठीक है, ठीक, आगे देखते जाओ जरा, इसकी विशेषता देख लो फिर मैं आगे बढ़ूंगा। सरकार ये कह रही है कि semiconductor और डिस्प्ले फैब्रिकेशन इकाइयां, मतलब जहां पर semiconductor बनेंगी, इसकी स्थापना पर जो भी लागत लगेगी, मतलब एक कंपनी अगर आती है और semiconductor का निर्माण करती है और डिस्प्ले फैब्रिकेशन उसका भी अगर निर्माण करती है, तो उस पर जितनी लागत लगेगी उसका 50% तक वित्तीय सहायता देगी सरकार। और semiconductor के उत्पादन से संबंधित जो अवसंरचना है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसके डेवलपमेंट पर, ठीक है, उसमें केंद्र और राज्य सरकार दोनों मिलकर काम करेंगे। देखो, एक तो होता है कंडक्टर, जिसको हम बोलते हैं चालक। चालक का क्या गुण होता है? चालक का ये गुण होता है कि उसमें इलेक्ट्रॉन का प्रवाह लगातार बना रहता है। जैसे मैं बात करूं तांबा, कॉपर की बात करूं, ठीक है, ठीक। एक होता है semiconductor. semiconductor इसका नाम क्या हो गया? अर्धचालक। अर्धचालक का मतलब क्या हो गया कि इसमें ध्यान देना, इसमें कंडक्टर के गुण होते हैं, लेकिन विशेष परिस्थिति में ही यह चालक का गुण दिखाता है। मतलब एक विशेष तापमान पर यह कंडक्टर के प्रॉपर्टीज को शो करेगा, इसलिए हम इसको नाम देते हैं semiconductor. ठीक, क्लियर? अभी अभी समझ जाओगे धीरे धीरे करके कि क्यों ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। ठीक, मैं पहले विशेषता आपको बता दे रहा हूं। विशेषता मैंने आपको ये बात कही कि semiconductor के उत्पादन से अगर कोई कंपनी आती है और वह अगर एक प्लांट को स्टैब्लिश करती है, उसको सेटअप करती है, उसमें जो भी उसकी लागत लगेगी उसका 50% तक सरकार उसको मदद देगी, वित्तीय सहायता करेगी। नंबर एक। नंबर दो, semiconductor के प्लांट लगाने के लिए उससे संबंधित जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर होंगे उस इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट पर केंद्र और राज्य दोनों मिलकर काम करेंगे। मतलब केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार दोनों मिलकर काम करेंगे। उसके अलावा कि इस योजना के तहत जो भी स्वीकृत इकाइयां होंगी, जो भी प्लांट होगा, उनके जो भी पूंजीगत व्यय होंगे, पूंजीगत व्यय का मतलब यहां पर क्या हो गया कि मशीनरी और टूल्स, ध्यान देना, जो वो आगे जाकर मशीनरी और टूल्स जो भी वो खरीदेंगे उसका तीस प्रतिशत, अगर सौ रुपए का खरीद रहे हैं तो तीस रुपए ये सहायता कौन करेगी, ये सरकार करेगी, वित्तीय सहायता देगी। उसके अलावा ध्यान देना कि कंपाउंड semiconductor, ये सब मैं इसलिए यहां पर कह रहा हूं क्योंकि semiconductor आप जान गए। कंपाउंड semiconductor क्या होता है कि एक सिलिकॉन के अलावा जो कॉम्बिनेशन होता है उसको हम बोलते हैं कंपाउंड semiconductor. जैसे इसमें देखो पीरियोडिक टेबल में होता है ना, group third, group five, group second, group six, chemistry में पढ़ते हैं ना पीरियोडिक टेबल, जिसको हम बोलते हैं आवर्त सारणी। आवर्त सारणी में ग्रुप बने होते हैं ना, हर एक ग्रुप में अलग अलग, हाँ ठीक है, एसपीडीएफ, हाँ ठीक है। तो अब यहां पर यह है कि इनका ये कॉम्बिनेशन होता है सिलिकॉन के अलावा अगर ग्रुप थर्ड और ग्रुप फाइव में रखे हुए जो एलिमेंट है उनके कॉम्बिनेशन से जो semiconductor बनता है उसको कंपाउंड semiconductor कहते हैं। उसी तरीके से ग्रुप सेकंड और ग्रुप सिक्स, इसमें जो एलिमेंट रखे हुए हैं इसके, ठीक है, मिलने से जो semiconductor बना उसको हम कहते हैं कंपाउंड semiconductor. तो अब ध्यान देना इसमें कि एक तो semiconductor के लिए यहां पर योजना रखी है, उसके अलावा जो कंपाउंड semiconductor है उस कंपाउंड semiconductor जैसे असेंबली मतलब ग्रुप थर्ड ग्रुप फाइव इनके एलिमेंट को मिलाना और semiconductor बनाना, असेंबली एक, दूसरा उसकी जांच टेस्ट, फिर उसकी मार्केटिंग और फिर उसकी पैकेजिंग, जिसको हम बोलते हैं एटीएमपी। क्या बोलते हैं? एटीएमपी। याद रखना, ये सब छोटे छोटे से टर्म्स हैं, इनको याद रखना, एटीएमपी, ठीक है। इसके लिए भी सरकार इनको सहायता देगी। उसके अलावा प्लांट एस्टेब्लिशमेंट और OSAT, outsourced assembly and testing facility, इसका मतलब ये है कि अगर एक कंपनी है और उस कंपनी के पास अगर असेंबली, टेस्टिंग और इन सब की अगर सुविधा मौजूद नहीं तो उसको आउटसोर्स कर लेंगे। आउटसोर्स का मतलब यहां पर क्या होगा कि वह किसी दूसरी कंपनी को यह काम करने के लिए देंगे, इसमें भी सरकार इनको वित्तीय सहायता देगी। साथ ही साथ ध्यान देना कि डिजाइन लिंक स्कीम, इसको भी प्रोत्साहन मिलेगा। डिजाइन लिंक स्कीम में क्या है, जो चिप बनते हैं, चिप देख जानते हो, चिप समझ रहे हो, चिप समझ रहे हो, चिप तो देखा होगा ना, मदरबोर्ड तो देखा है, उसमें सर्किट तो देखे होंगे, उसमें चिप तो देखा होगा। मैं उसी चिप की बात कर रहा हूं। इस चिप की डिजाइन को प्रोत्साहन मिलेगा। चिप के डिजाइन में क्या होगा, चिप के डिजाइन का मतलब यहां पर यह है कि जितना छोटा चिप होगा, ध्यान देना, जितना छोटा चिप होगा, अगर उसकी इफिशियंसी बढ़ती चली जाती हो और चिप अगर छोटा होता चला जाता हो, इसका मतलब है कि आप बहुत ही गुणवत्तापूर्ण उपकरण को बनाएंगे, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, ठीक। तो फिर जो मैं बोला उसको ध्यान, हाँ मेमोरी कार्ड वगैरह सब ठीक है। तो मैं बोल रहा हूं semiconductor और उसके अलावा डिस्प्ले फैब्रिकेशन इकाई है, इनको 50% तक सहायता मिलेगी। अवसंरचना विकास में केंद्र और राज्य सरकार दोनों मिलकर काम करेंगे। योजना के तहत जितनी भी स्वीकृत इकाइयां होंगी उनके जो भी कैपिटल एक्सपेंडिचर होंगे, जिसको वहां पर आप पेपर में देखो उसमें लिखा रहता है कैपेक्स, जो भी उनके पूंजीगत खर्चे होंगे उसका 30% वित्तीय सहायता दी जाएगी। केवल semiconductor नहीं बल्कि कंपाउंड semiconductor, उसकी असेंबली, उसके टेस्ट, उसकी मार्केटिंग, उसकी पैकेजिंग, इसके लिए भी सहायता मिलेगी। और प्लस प्लांट और ओएसएटी, मतलब अगर आपके पास वो सुविधा मौजूद नहीं है, आउटसोर्स कराना चाहते हो असेंबल्ड का, तो वो भी फैसिलिटी आपको यहाँ पर दी जाएगी। उसके अलावा डिजाइन लिंक्ड स्कीम, इसके लिए भी प्रोत्साहन मिलेगा, जो मुख्य रूप से किस पर है, चिप डिजाइन से संबंधित है। स्वदेशी semiconductor यूनिट की स्थापना करना इतना आसान काम नहीं है जितना हमें लगता है। बात समझना है, ये लग रहा है ना कि अरे क्या करेंगे, एक semiconductor यूनिट स्टेब्लिश कर देंगे यहाँ पर, वो आसान काम नहीं है। इसलिए नहीं है क्योंकि ग्लोबली अगर हम देखें तो जिस semiconductor की मांग सबसे ज्यादा है वह है five nanometre chip, five nanometre chip इसका, और इसका निर्माण अगर सही बात की जाए तो दो ही कंपनियां करती हैं। एक ताइवान की semiconductor manufacturing कंपनी जिसका नाम है TSMC, Taiwan semiconductor manufacturing company, और दूसरा सैमसंग की कंपनी, यही दोनों करती है फाइव नैनोमीटर चिप की। ये जितने भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स वगैरह आ रहे हैं ना आपके पास, ठीक है, ये सारे के सारे जितने भी आपको मतलब उत्कृष्ट किस्म के दिख रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स दिख रहे हैं, उसमें सब में फाइव नैनोमीटर चिप्स होते हैं, ठीक है। और फाइव नैनोमीटर चिप के हमारे पास नहीं है कैपेबिलिटी, हमारे पास ना इंजीनियर्स हैं ना हमारे पास वैसी तकनीक है कि हम उसको बना सकें। तो हमें कहाँ जाना पड़ेगा, हमें बुलाना पड़ेगा। किनको बुलाना पड़ेगा? ताइवान की इस कंपनी को जिसका नाम है टीएसएमसी, हमें बुलाना पड़ेगा सैमसंग को, ठीक है, क्लियर ये। तो एक तो इसका कारण ये हुआ कि स्वदेशी semiconductor यूनिट की स्थापना करना आसान काम नहीं, क्योंकि हमारे पास क्या नहीं है, हमारे पास तकनीक ही नहीं है। साउथ कोरिया की, ठीक है, साउथ कोरिया की, ठीक। देखो ये जो देखते हो ना आप, ध्यान देना कि चाइना ठीक है मोबाइल में चाइना बहुत आगे चला गया है, लेकिन, लेकिन मोबाइल की जो जान है semiconductor, मतलब जो चिप है, चिप, ठीक, वो सबसे ज्यादा अगर किसी का, वो किसका है, ताइवान का। आगे देखना, देख लो यहां, ये देखो जरा मार्केट शेयर देखो semiconductor में, टीएसएमसी का 54% है। ये एक ताइवान की ये कंपनी, ओवरऑल अगर मैं ताइवान की बात करूं तो 62% है। ओवरऑल ताइवान की जितनी कंपनियां हैं उन सारी कंपनियों का semiconductor और चिप बनाने में अगर कंट्रीब्यूशन की बात करूं तो 62% है, ठीक है। और सैमसंग का कितना है, 17%। जरा देख लो, छोटा सा देश 62%, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखना। अब यहां पर बात यह हो रही है कि अगर हम टीएसएमसी को अपने यहां बुलाते हैं, और पेपर पे गौर करना, 17 तारीख के पेपर में ये बात आई है, मतलब इन्होंने जो अभी इस योजना की घोषणा की जिसको अभी हम पढ़ रहे हैं, ठीक इसके कुछ दिनों के बाद 17 दिसंबर को पेपर में यह भी खबर है कि टीएसएमसी अपना प्लांट हिंदुस्तान में लगाने वाली है। इस पर बातचीत हो रही है।
क्लियर यहां पर? ठीक, तो चलो मान लेते हैं कि टीएसएमसी के साथ हमारी बात बन जाती है, वो हिंदुस्तान में semiconductor यूनिट को स्टैब्लिश कर देते हैं, ये भी बहुत अच्छी बात है, कर दिया। सैमसंग भी अपने इसको यहां पर स्टैब्लिश कर देगी, तो क्या इससे हमें क्या फायदा होगा? फायदा ये होगा कि जिस semiconductor को हम बाहर से मंगाते हैं ना, इंपोर्ट करते हैं, बस वो इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा, ठीक है, वो हमें ये बनाकर दे देंगे। तो लाभ यहां पर ये होगा कि आयात पर जो हम पैसे खर्च करते हैं वो हमारा कम हो जाएगा, तकनीक हमें ये नहीं देंगे, याद रखना, ठीक है। टीएसएमसी और सैमसंग जैसी कंपनियां, semiconductor विनिर्माण कंपनी तकनीक का हस्तांतरण नहीं करेगी, क्योंकि यही उसकी जान है। अब बात समझ रहे हो, यही उसकी जान है। 62% जो ग्लोबली जिस चीज को एक्वायर करके रखा पड़ा हो, उसका उसमें 62% उसकी भागीदारी हो, वो तकनीक देगा कभी? तकनीक नहीं देगा कभी, तकनीक को हस्तांतरित हस्तांतरित नहीं करेगा वो, टेक्नोलॉजी नहीं देगा आपको, बना बना के सामान दे देगा वो, ठीक है, ठीक है। वो अब हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि जो भी semiconductor वो हमें बनाकर देता है, जो भी हमें चिप बनाकर वो देता है, उसको लेकर हमारा रिसर्च एंड डेवलपमेंट कितना होता है, ठीक है, ठीक। इसीलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या कर रही है कि इन कंपनियों को अपने यहां आकर्षित करने के लिए इस तरह के प्रोत्साहन योजना को चला रही है। क्लियर ये? ठीक, आगे सुनो एक बात और, semiconductor का बाजार कितना बड़ा है? तो 2015 में इसका बाजार था 340 बिलियन डॉलर। जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स बढ़ते चले जाएंगे, उतने ही ज्यादा semiconductor की पूछ बढ़ती चली जाएगी, उतने ही ज्यादा चिप्स की पूछ बढ़ती चली जाएगी। 2025 में 650 बिलियन डॉलर इतना होगा, ध्यान देना। और ये जो 650 बिलियन डॉलर का जो बाजार है, इस बाजार पर नजर है भारत सरकार की। क्लियर? आगे देखो आप कि semiconductor चिप्स की कमी का सामना करना पड़ा था कोविड महामारी के दौरान। अगर याद हो आप लोगों को, देखो क्या स्थिति हुई थी उस समय, ये देखो चिप का शॉर्टेज हुआ। और चिप का शॉर्टेज क्यों हुआ था? वो इसलिए हुआ था कि कोविड महामारी के उसमें लॉकडाउन वगैरह जो भी चीजें लगी हुई थी, उसके कारण जो देश बनाते थे उनके तरफ से निर्यात प्रभावित हुआ और हमारे जैसे जो देश थे उनका आयात प्रभावित हुआ। ठीक, तो दिक्कत यहाँ पे चिप का उपयोग देखो कहां कहां पर हुआ, ध्यान देना। कार, मोबाइल, गैजेट्स। कार निर्माता ने प्रोडक्शन को स्लो किया, शिफ्ट में काम भी कम करना पड़ा। उसका कारण क्या है? क्योंकि चिप ही नहीं है। आप बताओ कि एक कार है, उस कार में अगर आप सिक्योरिटी बेल्ट लगाते हो ना, अगर वो नहीं लगाए तो कार आपको कहता है कि आप इस बेल्ट को लगाइए, सही है ना। इंडिकेटर इंडिकेट करता है, किसके थ्रू करता है वो? चिप के थ्रू करता है। किससे बनता है? semiconductor से बनता है।
ठीक है, ठीक। जब वो नहीं मिलेगा तो फिर क्या होगा, कार का प्रोडक्शन वो नीचे जाएगा। उसके अलावा स्मार्टफोन और टैबलेट और लैपटॉप के कंपोनेंट महंगे होने से कीमतें बढ़ी। ये सब केवल किसके कारण हुआ कि चिप के आयात नहीं होने के कारण हमारे यहाँ पर जितनी डिमांड थी उससे काफी कम उसकी क्या हो गई, सप्लाई हो गई। और फिर जो भी नए गैजेट्स थे जिनको लॉन्च होना था वो लॉन्च नहीं हो सके इस कोविड महामारी के कारण। तो हर सेक्टर पे असर पड़ा था चिप शॉर्टेज का। ये खबरें आई थी उसमें, लगातार खबरें आ रही थी। और इसी को देखते हुए हमारी जो निर्भरता है उसको देखते हुए बार बार बात हो रही थी कि हमें semiconductor से रिलेटेड या उसके उत्पादन को प्रोत्साहन देने से संबंधित कोई एक नीति लेकर हमें आना चाहिए। तो उसी को देखते हुए भारत सरकार यहाँ पर आई है। एक सवाल यहाँ पर यह है, ध्यान दो, कि क्या पहले के प्रयास हुए थे या नहीं हुए थे या अभी ही प्रयास किए गए, ये सवाल है। सुन के आश्चर्य होगा, नाइनटीन सिक्सटीज, उन्नीस सौ साठ के दशक में यूएसए की एक कंपनी थी जो semiconductor बनाती थी, नाम मैं भूल रहा हूं उसका। उसने इंटरेस्ट दिखाया कि हम हिंदुस्तान में अपने प्लांट को स्टैब्लिश करना चाहते हैं। ठीक है, तो ऑब्वियस है परिणाम क्या होगा, परिणाम हुआ नहीं आना है, क्योंकि उस समय क्या चल रहा था, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसी चल रही थी। और इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसी का मतलब यह कि जिन जिन चीजों को हम आयात कराते हैं उसका हम अपने यहाँ निर्माण करेंगे। वो तो हो नहीं पाया। और देखो स्थिति हमारी क्या हुई। ये जितने भी गैजेट्स का मतलब होता है कि जितने भी सामान जैसे मोबाइल, घड़ी, इलेक्ट्रॉनिक सामान वगैरह, जितने टैबलेट वगैरह, सबको गैजेट्स बोलते हैं। ठीक है, ठीक। तो पहले भी प्रयास हुए हैं। साठ के दशक में तो हमने पूरे तौर से इनकार कर दिया कि हमें आपकी सेवा नहीं चाहिए, नंबर एक। नंबर दो, सरकार ने 2007 से 2017 के बीच में, 2007 से 17 के बीच में यह व्यवस्था की थी कि चिप के निर्माण करने से संबंधित जो भी कंपनी है, अगर वो मशीन को मंगाती है बाहर के देशों से, तो उसको कस्टम में छूट दी जाएगी। कस्टम समझ गए, मतलब उस पर सरकार किसी प्रकार कोई इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगाएगी। जैसे बाहर से सामान मंगाया तो सरकार ने कहा कि चलो इस पर आयात शुल्क कितना लेंगे, जीरो, छूट दे दी। क्यों? इसलिए ताकि लागत घट जाए। ये बात समझ में आ रही है किसी को कोई दिक्कत? बाहर से जब भी कोई वस्तु आती है तो उस पर हम क्या करते हैं कि उस पर कस्टम लगाते हैं। तो आयात शुल्क मान लो अगर लगा रहे हैं हम उस पर, तो उस पर सरकार क्या करती थी कि semiconductor बनाने वाली जो कंपनी थी अगर वो मशीन मंगाती थी तो उस पर कोई भी शुल्क नहीं लिया जाता था, ताकि लागत कम हो जाए और कंपनियां प्रोत्साहित हों, लेकिन परिणाम सकारात्मक रूप से नहीं आए। ठीक है, क्यों नहीं आए वो बाद में बताऊंगा। जरा देखो 2021 की शुरुआत में, इस वर्ष की बात बता रहा हूं, जब ये चिप शॉर्टेज होने लगा, 2021 की शुरुआत की बात कर रहा हूं, इस साल जब ये गाड़ियों के प्रोडक्शन कम होने लगे, ठीक है, तो एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट भारत सरकार ने प्राप्त किए थे। एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है वो देखो कि कोई कंपनी ये कह रही हो किसी दूसरे देश में कि हम आपके यहां पर आकर प्लांट को लगाना चाहते हैं, ठीक है, तो जो भी ग्लोबल चिप फर्म्स हैं उन्होंने यह इच्छा जताई कि वो भारत में अपने प्लांट को स्टैब्लिश करेंगे। इसको नाम क्या देते हैं, इसको यहां पर बोलते हैं एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। उसके अलावा टाटा ग्रुप और रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने भी semiconductor की स्थापना करने से संबंधित जो प्लांट है उसको स्थापित करने की इच्छा जताई है। टाटा ग्रुप 300 मिलियन डॉलर के प्लांट स्टैब्लिश करने वाली कहां पर, तमिलनाडु में। तो चलो जब ये काम हम कर ही रहे हैं तो फिर इसमें दिक्कत क्या है, ठीक है। देखो प्रयास में असफलता क्यों, पहली बात ये कि चिप मैन्युफैक्चरिंग या semiconductor के प्लांट को लगाने से संबंधित हमारे पास ना तो प्रॉपर अरेंजमेंट है उनको पावर सप्लाई करने का, और ना ही हमारे पास प्रॉपर है कि उनको क्लीन वाटर हम कंटिन्यूअसली उनको हम लगातार दें। तो इसीलिए मैं क्या बोल रहा हूं कि ये मत सोचना कि कहीं भी उठाकर आपने semiconductor का प्लांट लगा दिया, ये संभव नहीं होता है। semiconductor का प्लांट लगाने के लिए उनको दो चीजें चाहिए, कंटिन्यूअसली चाहिए। नंबर एक उनको एनर्जी चाहिए और नंबर दो क्लीन वाटर चाहिए, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन लगातार उनको चाहिए। ये दो चीजें, ठीक है। तो हमारे यहाँ सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि सरकार पहले तो भूमि कहां से देगी, ठीक है, तो ये यहां पर दिक्कत है, इसलिए नहीं हो पाया। आगे देखना, ध्यान देना कि अगर कंपनी के द्वारा प्लांट को स्थापित किया जाता है तो कितने खर्चे होंगे, 3 से 6 बिलियन डॉलर का खर्चा होगा, ठीक है। इसका मतलब यह है कि सरकार की जो सहायता है वो क्या थी, वो काफी कम थी। इनिशियली गवर्नमेंट जो भी इंसेंटिव दे रही थी वो 3 से 6 बिलियन डॉलर की तुलना में काफी कम, इसलिए भी नहीं हो पाया। देख लो, उदाहरण देख लो कि यूएसए का सिटी ऑफ फोनिक्स, अमेरिका की बात कर रहा हूं, वहां पर ये टीएसएमसी ताइवान कंपनी अपने प्लांट वहां स्टैब्लिश करने जा रही है, ठीक है। ये कंपनी अमेरिका में जाए, अब देखो अमेरिका से ज्यादा तकनीक तो नहीं होगी ना किसी के पास उन्नत, उससे ज्यादा तो नहीं होगी तकनीक उन्नत, लेकिन वो भी क्या कर रही है, वो भी ताइवान की इस कंपनी को अपने यहाँ बुला रही कि आइए आप हमारे अपने प्लांट को यहाँ पर स्टैब्लिश कीजिए। अब देखो वो प्लांट वहां पर स्टैब्लिश करे, उसके आने से पहले सिटी ऑफ फोनिक्स का जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसने सड़क, पानी, ऊर्जा आदि की व्यवस्था करने के लिए 200 मिलियन डॉलर के निवेश करने पर सहमति जताई है। 200 मिलियन डॉलर।
बात समझ रहे हो? तो केवल वो नहीं कि आ जाना है और बनाना है, मतलब ब्रेड बटर नहीं बनाना है। क्लियर ये? ठीक, ये है कि प्रयास में हमें असफलता क्यों मिली। तो अब सवाल ये कि अगर पहले के प्रयास अगर पूर्ण मतलब असफल हुए तो नई जो नीति बनाई गई है क्या वो बहुत ही अच्छी है? तो अगर एक्सपर्ट की बात माने, इसमें भी खासकर वो जो खर्च करने की बात की जा रही है वो भी पर्याप्त नहीं है, मतलब पूर्ण संतुष्ट नहीं है। उनका ये कहना है कि चलो ठीक है, इनिशियली अगर आप टेन बिलियन डॉलर की योजना लेकर अच्छी शुरुआत, इसमें दो राय नहीं है, लेकिन आगे भविष्य में भी आपको अतिरिक्त प्रोत्साहन की आवश्यकता पड़ेगी। एक बात। और दूसरी बात कि केवल इंसेंटिव देने से नहीं होगा, है ना, अगले एक दशक में, मतलब अगले एक दशक तक सरकार को जमीनी स्तर पर काम करना पड़ेगा, मतलब ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स नहीं आने चाहिए। ये जो नौकरशाही के जो होते हैं ना, हर काम में टांग अड़ा देना, वो काम इसमें तो कतई नहीं होना चाहिए। ठीक है, ठीक। आगे देखना, वो इसलिए ये बात हो रही है कि पूरे वर्ल्ड में केवल इंडिया ही नहीं है अपने चिप कंपनी का हब बनाना चाहता है, केवल इंडिया ही नहीं है, हर एक डेवलप्ड कंट्री जितने वो सबके सब ये चाहते हैं कि ये जो कंपनियां हैं वो कंपनियां उनके यहाँ पर आए और वो प्लांट को एस्टेब्लिश करें। क्यों? इसलिए क्योंकि अब semiconductor पर जिस देश का कंट्रोल होगा, स्ट्रेटेजिकली रणनीतिक रूप से उसी की स्थिति मजबूत होगी। ठीक है, जैसे क्या बात हो रही थी, ऊर्जा है ना, ऑयल। तो अब यहां पर है कि जिसके पास तेल है उसकी स्थिति काफी मजबूत है, क्रूड ऑयल। अब इस नए दशक में क्या चीज आ गई, जिसके पास semiconductor है उसकी स्थिति काफी मजबूत हो जाएगी आने वाले दशकों में, वो सही का सुपर पावर होगा। इसीलिए अफगानिस्तान में जो इतना बड़ा प्लॉट आप देखते हो ना, अफगानिस्तान में क्या कहानी चल रही है अफगानिस्तान में, तालिबान का आना, अमेरिका का जाना, चाइना का इंटरफेरेंस, क्यों? इसीलिए क्योंकि अफगानिस्तान में भंडार है किस चीज का, लिथियम का। ठीक है, और लिथियम किसके लिए सबसे उपयुक्त होगा, semiconductor के निर्माण के लिए। इसीलिए चाइना का इंटरेस्ट काफी ज्यादा है वहां पर। आगे देखो, नई नीति का महत्व क्या, वो देखना। कहा जाता है, ध्यान देना, कि अगर इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र, इलेक्ट्रॉनिक की बात कर रहा हूं, अगर उसमें अगर प्रोत्साहन देना है तो ये चार चीजों पर केंद्रित होता है। नंबर एक, semiconductor चिप, उसको बनाने के लिए दूसरे कंपोनेंट्स, फिर उसकी पैकेजिंग और सप्लाई चेन प्रणाली। सप्लाई चेन प्रणाली का मतलब यहां पर यह हुआ कि जैसे मान लें कि हमने semiconductor का हब अपने यहां बना दिया, ये कहां एक चिप बनाई हमने, ठीक है, कोई दूसरी जगह पर बैटरी बनेगा, फिर किसी और जगह पर डिस्प्ले बनेगा, मतलब स्क्रीन बनेगा, ये सब मिलकर क्या बन जाएगा, एक मोबाइल बनेगा।
तो मान लो ये इंडिया में, ये बांग्लादेश में, ये श्रीलंका में, ये है सप्लाई चेन। क्या है ये? सप्लाई चेन, ठीक है। तो चार चीजों पर केंद्र होता है अगर आपको वैश्विक हब बनना है। नंबर एक। नंबर दो, मैंने क्या बात कही कि जिसके पास semiconductor है सामरिक रूप से वो ज्यादा मजबूत हो जाएगा। और थर्ड कि अगर semiconductor से रिलेटेड यूनिट हमारे यहाँ पर स्टैब्लिश होते हैं तो बड़े पैमाने पर हमारे यहाँ इंप्लॉयमेंट जनरेट होगा। और यह जो इंप्लॉयमेंट जनरेट होगा वह किस, कैसा इंप्लॉयमेंट होगा, वह होगा कुशल, स्किल्ड होगा वो, ठीक है। तो अभी ध्यान देना कि अगर रोजगार का सृजन हो रहा है और उस रोजगार की प्रकृति में अगर कुशल लोग ज्यादा शामिल हो रहे हैं, इसका मतलब कि वास्तविक रूप में देश में आय में वृद्धि होगी, वास्तविक रूप में, क्योंकि कुशल लोगों की आय ज्यादा होती है। फिर नेक्स्ट, आयात लागत हमारी घटेगी। आयात लागत घटने का देखो कारण सुनना कैसे, जैसे अब एक छोटा एग्जांपल ले लो, जैसे मैं बात करूं ई रिक्शा की, बैटरी संचालित, बैटरी संचालित होगा ये, ठीक है। अब ये ई रिक्शा के निर्माण में क्या चिप का काम पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? पड़ेगा ना, semiconductor यूज होगा ना, उसमें चिप की जरूरत पड़ेगी ना, ठीक है। जब हम यहां पर बात करें कि ई रिक्शा को प्रोत्साहन देना है, और सरकार प्रोत्साहन तो दे ही रही है। आप देखो ई रिक्शा का उपयोग धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है ना देश में, अब तो हर जगह पे मौजूद है ई रिक्शा। ई रिक्शा के उपयोग बढ़ने से एक बात यह है कि हमारी निर्भरता पेट्रोल पर और डीजल पर काफी कम हो जाएगी। पेट्रोल और डीजल पर अगर हमारी निर्भरता कम होती है तो इसका मतलब हमें क्रूड ऑयल या कच्चा तेल, इसका जो हम आयात कराते हैं वह भी कम होगा। और जब क्रूड तेल का आयात अगर हम कम करेंगे तो विदेशी मुद्रा भंडार जो है वो हमारा पहले की तुलना में उसमें कम खर्च होगा। एक तो ये। दूसरी बात कि अगर semiconductor या चिप हमारे देश में ही बनता है तो फिर जो semiconductor हम बाहर से मंगाते थे और उस पर जो हमारे खर्चे होते थे वो भी क्या हो जाएगा, वो कम हो जाएगा। तो आयात की जो लागत यहां पर देख रहे हो ना, ये कम होने, वो दो स्तर पर है। नंबर एक क्रूड ऑयल के संदर्भ में, ठीक है, और नंबर दो semiconductor या चिप के संदर्भ में। और फिर इस सब का मिला जुला क्या होगा कि आत्मनिर्भर भारत का जो कॉन्सेप्ट है वो मजबूत होगा। अब ये देख लो, semiconductor चिप सिलिकॉन निर्मित होता है, कार्य वही सर्किट में इलेक्ट्रिसिटी कंट्रोल करता है, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जितने हैं वो ऑटोमेटिकली से ऑपरेट होते हैं, उसमें ये मदद करता है। और सामान्य भाषा में लेमन में ये इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का दिमाग होता है, सारा कमांड इसी से जाता है।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.